उत्तर प्रदेश में प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी हो अथवा ना हो, लेकिन एक जिन है जो कि शिक्षक भर्ती के मुद्दे पर हमेशा बाहर निकलता रहता है। मैं बात कर रहा हूँ टेट के मार्क्स शिक्षक भर्ती में जुड़ेंगे या नहीं। एक बार फिर से सोशल मीडिया साइट्स पर यह मुद्दा हाईलाइट हो रहा है। इस मुद्दे पर बात करना इसलिए आवश्यक है क्योंकि आप लोगों में से कई लोगों के कमेंट आए हैं इस मुद्दे पर कि क्या आने वाली शिक्षक भर्ती में टेट के मार्क्स जोड़े जा सकते हैं और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 यानी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में इसके संदर्भ में क्या मेंशन किया गया है, जिसे आपको जानना बेहद ज़रूरी है अगर आप भी इन सभी मुद्दों से प्रभावित हो रहे हैं। अंत तक जुड़े रहेगा बिना किसी पार्ट को स्किप किए हुए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं Career Bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आखिर ये मुद्दा उठा कहाँ से है। तो जब उत्तर प्रदेश की वर्तमान सरकार अपने पहले कार्यकाल में जब चुन करके आई थी तो उसका एक ड्रीम प्रोजेक्ट था कि उत्तर प्रदेश के बेसिक शिक्षा विभाग, माध्यमिक शिक्षा विभाग और उच्चतर शिक्षा विभाग को सम्मिलित करते हुए एक ही आयोग का गठन किया जाए और उसी आयोग के माध्यम से चाहे प्राइमरी की वैकेंसी है, चाहे अपर प्राइमरी की आए या फिर उच्च स्तर की वैकेंसी है, सभी को एक ही आयोग के माध्यम से कंडक्ट कराया जाए। उत्तर प्रदेश की वर्तमान सरकार के पिछले कार्यकाल में ये ड्रीम प्रोजेक्ट था जो कि आज तक ड्रीम बना हुआ है। सरकार इस पर काफ़ी हद तक कार्य कर चुकी थी, लेकिन अब ये ठंडे बस्ते में है। इसमें ही पहली बार टेट के मार्क्स को जोड़े जाने की बात की गई थी। ये कमेटी ने किस प्रकार से शिक्षक भर्ती करनी चाहिए इसके संदर्भ में सिफारिश दी थी, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। तो चूंकि हम लोग बात कर रहे हैं प्राइमरी टीचर्स की, तो यहाँ पर सबसे नीचे मैं पॉइंट पर आता हूँ और आपको दिखाता हूँ कहाँ पर वो पॉइंट मेंशन किया गया है। आप जब छठवें पेज पर आएंगे तो यहाँ पर लिखा गया है ग वर्गीय सेवाएं। इसमें प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती से बातें लिखी गई हैं। प्राथमिक शिक्षा में सहायक अध्यापकों की भर्ती हेतु साक्षात्कार नहीं होगा। इस परीक्षा में अभ्यर्थी के भाषा ज्ञान, शिक्षक अभिरुचि, सामान्य अध्ययन पर आधारित लिखित परीक्षा एवं केंद्र सरकार अथवा राज्य सरकार द्वारा अर्हता निर्धारित टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट अथवा CTET यानी सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट के प्राप्त अंकों के एक बटे चार अंक तथा अभ्यर्थी के मेरिट का भी अंक निर्धारित कर चयन किया जाएगा। तो पहली बार जब राज्य सरकार ने कमेटी बनाई थी सिफारिश पेश करने के संदर्भ में, उसी कमेटी ने ये रिपोर्ट शासन को भेजा था कि टेट के मार्क्स को भी एक बटे चार अंकों को वेटेज देते हुए उसको शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में शामिल किया जाए और टेट के मार्क्स को भी जोड़ा जाए। बात कर लेते हैं राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में टेट के मार्क्स के जोड़े जाने के संदर्भ में क्या मेंशन किया गया। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे 5.4 वाला बिंदु, teacher eligibility test will be strengthened to include better test material both in terms of content and pedagogy. यानी teacher eligibility test UP TET और सी टेट को और ज़्यादा कठिन बनाने की बात की जा रही है और इसके पेडागॉजी और कंटेंट में बेटर टेस्ट मटेरियल को इंक्लूड करने की बात की जा रही है। आगे पढ़िए, the TET will also be extended to cover teachers across all stages, that is foundational, preparatory, middle and secondary. अभी जैसा कि आपको ज्ञात होगा, उत्तर प्रदेश में जो टीजीटी और पीजीटी की वैकेंसी आती है, जिसे सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी के नाम से जाना जाता है, यानी नौवीं, दसवीं और ग्यारहवीं, बारहवीं, इसमें टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट नहीं मांगा जाता है। अगर आप केवल सिंपली बीएड हैं तो टीजीटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं और पीजीटी के लिए बीएड भी नहीं मांगा जाता है। उसमें अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो आप डायरेक्टली पीजीटी के लिए आवेदन कर सकते हैं, बीएड या फिर डीएलएड की आवश्यकता नहीं है। हालांकि अगर आप बीएड होते हैं तो आपको प्राथमिकता दी जाती है, लेकिन अनिवार्यता नहीं रखी गई है पीजीटी के लिए। अब राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 ये कह रही है कि टीजीटी पीजीटी में भी टेट को अनिवार्य रखा जाए, यानी कि शिक्षक पात्रता परीक्षा उसमें भी रखा जाए, और अगर अभ्यर्थी क्वालिफाई होता है तब जाकर के वो टीजीटी पीजीटी की शिक्षक भर्ती में सम्मिलित हो पाएगा, जो कि अभी नहीं है। ठीक है, तो ये राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 कह रही है। इसके बाद से आगे देखिए, for subject teachers suitable TET और NTA test score in the corresponding subject will also be taken into account for recruitment. यहाँ पर टेट के एक स्कोर को भी ऐड करने की बात कही जा रही है शिक्षा नीति 2020 में सब्जेक्ट टीचर्स के संदर्भ में। तो कहीं ना कहीं राष्ट्रीय शिक्षा नीति भी इस बात पर जोर दे रही है कि टीचर एलिजिबिलिटी टेट टेस्ट के भी मार्क्स को शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में अहम रोल देते हुए इसको शामिल किया जाए। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 इस बात पर ज़्यादा फोकस कर रही है कि जितना ज़्यादा चरण से अभ्यर्थी को गुजारा जाएगा शिक्षक भर्ती में सम्मिलित होने के लिए, उतने ज़्यादा चांसेस कम हो जाएंगे धांधली के संदर्भ में, क्योंकि टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट के अगर मार्क्स जोड़े जाते हैं तो निश्चित तौर पर एक चरण और बढ़ेगा और जो धांधलियां होती हैं, जो कि पेपर आउट जैसे मामले प्रकाश में आते हैं, चाहे आप शिक्षक भर्ती की पेपर की बात करें या फिर यूपी टेट या फिर सी टेट के पेपर की बात करें। आज तो हालत ये हो गई है कि सेंट्रल स्तर की जो परीक्षाएं होती हैं, सी टेट 2019 वाला भी पेपर आउट हुआ था, दो हज़ार उन्नीस बीस वाला पेपर। तो आप देख सकते हैं कि सीटेट और यूपी टेट जैसे पेपर लगातार आउट हो रहे हैं, तो जितने ज़्यादा प्रोसेस को इंक्लूड किया जाएगा उतने ज़्यादा चांसेस कम रहेंगे, क्योंकि कोई एक अभ्यर्थी उसको हर बार मौका नहीं मिलेगा पेपर आउट कराने के संदर्भ में। हो सकता है कि वो टेट के पेपर को आउट कराया हो या फिर गलत तरीके से उसमें उसको लाभ मिला हो, लेकिन ये संभव नहीं है कि उसी अभ्यर्थियों को फिर सुपर टेट की परीक्षा में भी उसको लाभ मिल पाए। तो जितने ज़्यादा प्रोसेस को इंक्लूड किया जाएगा, जितने ज़्यादा चरण में उसकी परीक्षाएँ ली जाएंगी, जितने ज़्यादा मार्क्स को वेटेज दिया जाएगा, उतना ही ज़्यादा फेयर एक कंपटीशन निकल करके आएगा, जिसका पूरी तरीके से समर्थन राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 भी कर रहा है। अब आते हैं आपके प्रश्न पर कि क्या आने वाली शिक्षक भर्ती में टेट के मार्क्स जोड़े जाएंगे अथवा नहीं। देखिए, जो सरकार को सिफारिश मिली थी उसमें भी मार्क्स जोड़े जाने की बात कही गई है और राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 भी मार्क्स को जोड़े जाने यानी वेटेज दिए जाने की बात कह रहा है।
तो सरकार के पास एक तरीके से विकल्प रहेगा टेट के मार्क्स जोड़े जाने के संदर्भ में। हालांकि जो उत्तर प्रदेश में शिक्षक भर्ती प्रक्रिया चलाई जाती है वो अध्यापक सेवा नियमावली 1981 के अंतर्गत जो नियम प्रावधानित हैं उसके अंतर्गत ही शिक्षक भर्ती प्रक्रिया की जाती है। अभी वर्तमान में जो संशोधन किया गया है उसके अनुसार आपके एकेडमिक्स का 40% और सुपर टेट परीक्षा का 60% जोड़ करके फाइनल मेरिट बनाया जाता है। लेकिन इससे पहले वाली जो सरकार थी उसके चयन की प्रक्रिया का को जब आप देखेंगे तो उसमें टेट के मार्क्स के बेस पर मेरिट बनाई जाती थी। तो समय-समय पर संशोधन होते रहते हैं अध्यापक सेवा नियमावली 1981 में, और अगर सरकार फिर से इसमें संशोधन करके टेट के मार्क्स को जोड़े जाने के लिए प्रावधान कर दे तो निश्चित तौर पर शिक्षक भर्ती में टेट के मार्क्स जोड़े जा सकते हैं और इसमें कोई खास कठिनाई भी नहीं होती है। ये एक तरीके से अध्यापक सेवा नियमावली 1981 में संशोधन के लिए सिर्फ एक कैबिनेट की मंजूरी की आवश्यकता होती है, उसके बाद से ये प्रावधान लागू करके शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में इसको शामिल किया जा सकता है। देखिए, इसके प्रबल चांसेस भी बन सकते हैं इस वजह से क्योंकि जो बीएड वाले कैंडिडेट हैं इस मामले को पहले ही आ, सरकार के समक्ष रख चुके हैं कि चूंकि एकेडमिक के मार्क्स को जोड़े जाने की वजह से जो पहले के पास आउट अभ्यर्थी हैं उनको काफ़ी नुकसान देखने को मिलता है, क्योंकि जो पहले के पास आउट अभ्यर्थी हैं उनका एकेडमिक्स कम होता है और अभी जो आ, इंटर ग्रेजुएशन और जो बीएड बीटीसी कंप्लीट करके अभ्यर्थी जा रहे हैं उनका उनके कंपैरिजन में मार्क्स अच्छे होते हैं, तो वो कहीं ना कहीं पिछड़ जाते हैं कंपटीशन में बैठने से ही पहले, यानी सुपर टेट की परीक्षा में सम्मिलित होने से पहले ही वो कंपटीशन में पीछे हो रहे हैं। ये सभी मामले सरकार के संज्ञान में भी है और इस वजह से अब सरकार पर भी दबाव है कि कैसे इन सभी अभ्यर्थियों को एक पैमाने पर लाया जाए, और एक पैमाने पर लाने का एक ही उपाय है कि सभी अभ्यर्थियों को एक परीक्षा में शामिल किया जाए। एक परीक्षा कहने का मतलब कि अगर आप बीएड, बीटीसी, डीएलएड और हाई स्कूल इंटरमीडिएट ग्रेजुएशन कभी के पास आउट हों, आपको टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट में सम्मिलित होना ही पड़ता है और उसके बाद उसको पास आउट होने के बाद से आपको शिक्षक भर्ती परीक्षा में सम्मिलित होना ही पड़ता है। तो यही एक दो परीक्षा है जिसके आधार पर सभी अभ्यर्थियों को एक पैमाने पर लाया जा सकता है। जहां तक एकेडमिक का विरोध होता है उसको एकेडमिक को हटा करके सरकार ये कर सकती है कि 40% जो एकेडमिक के मार्क्स जोड़े जाते हैं वो ACADEMIC MARKS को हटा करके टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट के 40% अंक को वेटेज देते हुए टेट के 40% अंक जोड़ सकती है और सुपर टेट के 60% अंक को जोड़ सकती है। तो इस प्रकार से पूरा विवाद खत्म हो जाएगा और जो अभ्यर्थियों के द्वारा एकेडमिक का विरोध किया जाता है उस मामले को भी सरकार संज्ञान में लेते हुए इस पूरे मामले को इस तरीके से ख़त्म कर सकती है और इसके प्रबल चांसेस भी हो सकते हैं, क्योंकि जहां एक तरफ राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 भी इसकी सिफारिश कर रहा है और आयोग ने जो सिफारिश की थी उसमें भी ये मेंशन किया गया है कि टेट के 1/4 अंकों को जोड़ करके फाइनल मेरिट बनाई जाए। हालांकि ये सभी चीज़ें अभी भविष्य के गर्त में हैं, सरकार के पास विकल्प खुले रहेंगे, सरकार पर ही पूरा डिपेंड करेगा कि वो शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया क्या रखना चाहती है। आपके नज़र में क्या सही होगा, एकेडमिक के मार्क्स को जोड़ना या फिर टेट के और सुपर टेट के मार्क्स को जोड़ना आपके लिए सही होगा? कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।